हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? आई होप सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। Good morning to all the students. तो आज हम डिस्कस करेंगे 29 June 2022 के बहुत इंपॉर्टेंट current अफेयर, जिसमें से आप दो बेस्ट इमेजेस यहाँ पे देख रहे हो, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट current अफेयर डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जो है वो आपने जरूर देखना है।
लेकिन सबसे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को अपने गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाएं और इसको डाउनलोड करें। उसके बाद अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन कर लें और लॉगिन करने के बाद क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करना है। आप एक साल या दो साल की सब्सक्रिप्शन जो है वो बाय कर सकते हैं, दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। एक बार मेरे कहने से प्राइस जरूर चेक करें, आप खुद हैरान हो जाएंगे कि इतने कम प्राइस पे हम आपको बहुत सी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्या क्या आपको मिलेगा? आपको मिलेंगे daily current affair. Daily current affair में दोस्तों तीन सेक्शंस होंगे, एक में डिटेल current अफेयर होंगे, एक में question and answer format current affairs होंगे जो कि आपको ई बुक की मदद से मिलेंगे, और एक होगा क्विज जो कि आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डेली अटेम्प्ट कर सकते हो। ऐसे ही वीकली सेक्शन तैयार किया गया जिसमें आपको दो पीडीएफ्स मिलेंगे, जिसमें एक डिटेल current अफेयर की होगी, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा, लेकिन एक क्विज होगा जो कि हर हफ्ते आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होगा मंथली सेक्शन। इसमें चार तरह की पीडीएफ्स मिलेंगी जो कि अलग-अलग तरह से आप यूटिलाइज कर सकते हो, जैसे कि स्टडी पीडीएफ है, ये डिटेल current अफेयर है जिसमें आपको थ्योरेटिकल current अफेयर मिल जाएगा। एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में जितने भी current अफेयर डिटेल में मिलेंगे वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में इसमें मिल जाएंगे, तो प्रैक्टिस यहाँ से कर सकते हो। बेस्ट हंड्रेड current affairs भी आपको दिए जाएंगे जो कि उस महीने के बेस्ट current affairs होंगे, उसमें हंड्रेड current अफेयर जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में आपको दिए जाएंगे। एक पॉकेट पीडीएफ होगी, मतलब जल्दी जल्दी में current affairs को रिवाइज करने के लिए दो लाइन में, तीन लाइन में, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। इसी के साथ हम आपको दे रहे हैं टॉपिक वाइज current अफेयर। हम बीस बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अलग-अलग पीडीएफ आपको प्रोवाइड करेंगे। अगर आप पर्टिकुलर किसी एग्जाम के लिए कुछ टॉपिक्स को रिवाइज करना चाहते हैं, जैसे कि आप इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स को रिवाइज करना चाहते हैं, अवार्ड्स को रिवाइज करना चाहते हैं, तो इस पीडीएफ के थ्रू आप कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट है, बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो हम आपको तीन अलग चीज़ें प्रोवाइड करेंगे, जिसमें बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड डिटेल current अफेयर, उसी से related question and answer format current affair आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, और बैंकिंग एंड इकोनॉमी का क्विज भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो, हर महीने हर महीने अटेम्प्ट कर सकते हो हमारी एप्लीकेशन के ऊपर। और अगर जितना भी current अफेयर अभी तक हो चुका है, जैसे मान लो आपका एग्जाम जो है वो थर्टीएथ ऑफ मे को है, तो उनतीस मई तक जितना भी current अफेयर हो चुका है वो सारा का सारा एक ही पीडीएफ से रिवाइज करने के लिए उसी साल का आप एग्जाम पीडीएफ का यूज कर सकते हैं। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे दिया जाएगा। इसमें आपको दो चीजें मिलेंगी, एक तो डिटेल, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में भी हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन बजट और इकोनॉमिक सर्वे से बनाए जा सकते हैं। और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का, हर यूनियन टेरिटरी का current अफेयर भी अलग से प्रोवाइड करते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अलग-अलग नहीं, सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको मिलेंगी। सिर्फ आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके उसको सब्सक्राइब करें, उसके बाद जो है वो आप टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हो, वो मिलेगा आपको अगर आप इस कोड का यूज़ करोगे ए एस एच वन जीरो का।
लेकिन किसी भी तरह की क्वेरी है तो इस ईमेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं, इस नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं।
तो स्टार्ट करते हैं 29 जून 2022 के current affairs. लेकिन उससे पहले जितने भी बच्चे हैं यार, उनसे सबसे रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर लो ताकि हर तरह की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो पहला क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन में, कौन सी कंट्री की मेंस हॉकी टीम ने जो है वो पहला मेंस चैंपियनशिप जो है वो हीरो का इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का हॉकी फाइव एस जो कि लुसान में हुआ है वो जीत लिया है। तो क्वेश्चन थोड़ा सा लेंथी है, सिंपल कर देते हैं, दो पार्ट में डिवाइड कर लो कि मेंस की हॉकी टीम कौन सी कंट्री की जिसने पहली ही चैंपियनशिप हीरो हॉकी फाइव एस जीत ली है जो कि लुसान में हुई है और ये इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की तरफ से ऑर्गेनाइज की गई है। और ये दोस्तों इंडिया की मेंस हॉकी टीम है, इसलिए क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आपने याद रखना है। और इन्होंने कौन सी टीम को हराया है? इन्होंने पोलैंड को हराया है फाइनल मैच के अंदर। लेकिन साथ में ये याद रखोगे कि ये कहाँ पे हुआ है, लुसान में हुआ है, स्विट्जरलैंड में, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। और अगर वुमेन्स हॉकी टीम में पूछें तो कौन सी कंट्री की वुमेन हॉकी टीम, तो उरुग्वे की हॉकी टीम जो है वुमेन्स कैटेगरी के अंदर उन्होंने स्विट्जरलैंड टीम को हरा के इनॉग्रल चैंपियनशिप जो है वो जीत ली है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये टूर्नामेंट दोस्तों हुआ कहाँ पे है? ये टूर्नामेंट लुसान स्विट्जरलैंड में 4 से लेके 5 जून के बीच में हुआ है। तो इसको हॉकी फाइव एस के नाम से जाना जाता है। 2022 ये इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की तरफ से ऑर्गेनाइज किया गया और ये सबसे पहला senior official senior world hockey five S competition था। तो आपको पूछा जा सकता है कि इनॉग्रल कंपटीशन जो मेंस कैटेगरी के अंदर कौन सी कंट्री की टीम ने जीता और वुमेन्स कैटेगरी के अंदर कौन सी कंट्री की टीम ने जीता है। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन में, लेकिन वीडियो को लाइक करें, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन करें ताकि हर तरह की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्वेश्चन है, where was the twenty sixth Commonwealth heads of the government meeting जो है वो हुई है। तो हम ऑलरेडी इस क्वेश्चन को कल भी थोड़ा सा डिस्कस करके हटे थे, क्योंकि दो कंट्रीज जो कि आप जानते हो गैबॉन है और एक टोगो है, दोनों को कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस की मेंबरशिप मिली है। गैबॉन फिफ्टी फिफ्थ कंट्री बना है, ये फिफ्टी सिक्स्थ बना है। तो ये मीटिंग में डिसाइड हुआ था, ये ट्वेंटी सिक्स्थ मीटिंग है Commonwealth heads of government meeting जो कि 2022 में हुई है। ये हुई है दोस्तों किगाली के अंदर, जो कि किसकी कैपिटल है, रवांडा की। तो आंसर यहाँ पे क्या होगा, सी होगा। तो आपको ये याद रखना है कि ये ट्वेंटी सिक्स्थ मीटिंग के अंदर ये दो नई कंट्रीज को ऐड किया गया था और इंडिया की तरफ से किसने रिप्रेजेंट किया था, तो इंडिया की तरफ से याद रखोगे एस जयशंकर जी हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर, ये रवांडा गए हुए थे 4 दिन के दौरे पे इस मीटिंग को अटेंड करने के लिए। तो अगेन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लीडर्स जो हैं वो कॉमनवेल्थ कंट्रीज के इसमें मिले और इन्होंने इस 2 साल के बाद आने वाली मीटिंग को अटेंड किया।
तो इसका मतलब है कि अब ये मीटिंग अगर 2022 में हुई है तो अगली मीटिंग 2024 में होगी और वो कहाँ पे होगी? सामोआ में होगी। और इसका थीम क्या है 26 समिट का? Delivering a common future, connecting, innovating and transforming. तो ये एक हफ्ते का पूरा प्रोग्राम है जिसमें हाई लेवल इवेंट्स किए जाते हैं, जिसमें मिनिस्टर्स की मीटिंग होती है या कई फॉरम आपस में डिस्कस होते हैं, जैसे कॉमनवेल्थ यूथ फॉरम या कॉमनवेल्थ वुमेन फॉरम या कॉमनवेल्थ बिजनेस फॉरम और कॉमनवेल्थ पीपल फॉरम। तो ये चार फॉरम भी जो हैं वो यहाँ पे बनाए जाते हैं और इंडिया को रिप्रेजेंट किया है एस जयशंकर जी ने, हम ऑलरेडी इसको कवर कर चुके हैं। तो आपने याद रखना है, कल भी इस क्वेश्चन को कवर किया था। गैबॉन और टोगो जो है वो फिफ्टी फिफ्थ और फिफ्टी सिक्स्थ कंट्री जो है वो as a Commonwealth of Nations के बने हैं। और कॉमनवेल्थ के बारे में याद रखना है, ये 56 कंट्रीज का ग्रुप बन गया है और इसकी स्थापना 1949 में की गई थी। इसी के साथ आते हैं अगला क्वेश्चन। अगला है, किस प्रोजेक्ट को अप्रूवल मिल गया है कि 250 मिलियन डॉलर जो है वो उसको दिए जाएंगे वर्ल्ड बैंक की तरफ से। और ये प्रोजेक्ट वर्ल्ड बैंक के सामने इंडिया ने रखा था और ये स्टेट सपोर्ट प्रोग्राम है, मतलब स्टेट्स के लिए इसको स्टार्ट किया गया है और स्पेशली इसको पहले सात स्टेट्स में इंप्लीमेंट किया जाएगा और इस प्रोग्राम का नाम है रोड सेफ्टी प्रोग्राम। तो आंसर क्या होगा? डी होगा। तो आप देख सकते हो वर्ल्ड बैंक ने अप्रूवल दे दिया है, 250 मिलियन लोन जो है वो इंडिया को मिलेगा रोड सेफ्टी प्रोग्राम के लिए। और ये प्रोजेक्ट जो है वो सात स्टेट्स में दोस्तों चलाया जाएगा, आंध्र प्रदेश, गुजरात, ओडिशा, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश और वेस्ट बंगाल। खास करके अगर इन स्टेट से आप बिलोंग करते हो तो जरूर याद रखना है। और ये पूरा का पूरा जो वेरिएबल लोन है, वेरिएबल इसलिए क्योंकि ये सातों स्टेट्स को अलग अलग तरह पे दिया जाएगा। ये 18 साल के लिए लोन दिया जा रहा है, लेकिन इसमें ग्रेस पीरियड है 5.5, मतलब साढ़े पाँच साल का इसमें ग्रेस पीरियड दिया गया है। तो प्रोजेक्ट जो है वो basically pre hospital emergency care को इम्प्रूव करेगा। जो ट्रैफिक एक्सीडेंट्स के कारण जो है वो काफ़ी विक्टिम जो है वहाँ पे मारे जाते हैं, तो इनको इम्प्रूव करके उनकी जान को बचाया जाएगा, इमरजेंसी केयर फैसिलिटीज़ को अच्छा किया जाएगा और ख़ास करके जो पोस्ट क्रैश इवेंट्स है, जैसे हॉस्पिटल लेके जाना है, फर्स्ट एड देनी है, उसको इम्प्रूव किया जाएगा। और इसके लिए स्पेशली एक पोर्टल भी जो है वो बनाया जा रहा है, मतलब एक कैश डेटाबेस सिस्टम जो है वो नेशनल लेवल पे बनाया जा रहा है, ताकि अलग अलग तरह की चीज़ों को सही ठीक ठीक ढंग से जो है वो आप कहते हो कि आगे बढ़ाया जा सके और रोड्स को सेफ बनाया जा सके, ताकि जो ट्रैफिक एक्सीडेंट्स हैं उनको कम किया जा सके। तो इस प्रोजेक्ट के साथ ही स्टेट्स को कुछ एक्स्ट्रा पैसे भी दिए जाएंगे अगर वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू जो है वो कुछ प्राइवेट फंडिंग जो है वो स्टेट के अंदर करते हैं, स्पेशली रोड सेफ्टी प्रोग्राम के ऊपर। तो ये चीज़ आपने ज़रूर याद रखनी है। तो ये 250 मिलियन डॉलर का लोन है, सात स्टेट्स में इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। इंडिया स्टेट फंडिंग प्रोग्राम है रोड सेफ्टी प्रोग्राम, इसमें स्टेट्स का भी कंट्रीब्यूशन रहेगा, साथ में वर्ल्ड बैंक भी इसमें फंड प्रोवाइड करेगा। वर्ल्ड बैंक की स्थापना 1944 में की गई थी दोस्तों, और वर्ल्ड बैंक के जो हेड हैं वो डेविड मालपास हैं, और वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी है, और वर्ल्ड बैंक की मेंबर कंट्रीज जो हैं वो 189 हैं। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर।
कौन सी मिनिस्ट्री ने एक इंडेक्स रिलीज किया है, performance grading index for districts of India. तो इसमें दो क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। पहले इस इंडेक्स को डिस्कस करते हैं। ये इंडेक्स दोस्तों एजुकेशन से रिलेटेड है कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट में एजुकेशन जो है वो बेहतर हुई है, उसके लिए इंडेक्स जो है वो तैयार किया गया। ये इंडेक्स मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से जो है वो रिलीज किया गया और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का एक डिपार्टमेंट है जिसको कहते हैं department of school education and literacy. तो उन्होंने इसको रिलीज किया है और इस इंडेक्स के अंदर 2018-19 का डाटा और 19-20 का डाटा जो है वो कंबाइंडली तैयार किया गया है। तो याद रखना है ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से रिलीज किया गया है। ग्रेड वाइज डिस्ट्रीब्यूशन है इसमें डिस्ट्रिक्ट्स की और स्टेट्स की भी अलग से, स्टेट्स को भी डिस्कस करेंगे। पहले हम देखते हैं कि ये इंडेक्स है क्या। तो इसमें स्कूल एजुकेशन सिस्टम को देखा जाता है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। 2018-19 में अगर आप देखोगे तो 725 डिस्ट्रिक्ट को ग्रेड किया गया और 2019-20 में इसमें 733 डिस्ट्रिक्ट्स को जो है वो ग्रेड किया गया स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी में। तो इन डिस्ट्रिक्ट्स को इससे हेल्प मिलेगी, इसको सहायता मिलेगी कि स्कूल एजुकेशन को और किस तरह से इंप्रूव किया जा सकता है और हाईएस्ट ग्रेड पे पहुंचाया जा सकता है। और इसमें आप कह सकते हो कि टोटल 600 पॉइंट्स की वेटेज जो है वो रखी गई है। 83 इंडिकेटर्स हैं जिनको 6 अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, जैसे कि इफेक्टिव क्लासरूम ट्रांजैक्शन हो रही है या नहीं, बच्चों को समझ आ रहा है या नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ कैसी हैं, स्कूल सेफ्टी के ऊपर फोकस किया गया है या नहीं, चाइल्ड प्रोटेक्शन के ऊपर फोकस किया गया, डिजिटल लर्निंग के ऊपर, गवर्नेंस प्रोसेस कैसा है। तो इन चीज़ों को देख के ही जो है ये पूरा का पूरा इंडेक्स तैयार किया जाता है। और 2020-21 का अभी कंपाइल हो रहा है, इसलिए ये 18, 19 और 19-20 का इंडेक्स जो है वो हो चुका है तैयार। और इसमें एक बात याद रखनी है, इसमें टोटल जो है वो 10 इंडिकेटर्स हैं, 10 ग्रेड पॉइंट्स हैं, जिसमें दक्ष जो है वो सबसे ऊपर का पॉइंट है, जिसमें 90% स्कोर जो है अगर कोई स्टेट या कोई डिस्ट्रिक्ट स्कोर करती है तो उसको दक्ष कैटेगरी में रखा जाता है। और सबसे नीचे की कैटेगरी है आकांक्षी, आकांक्षी 3 जो है वो सबसे नीचे है, 10% से भी कम या 10% के आसपास अगर है, अप टू 10% है, 10% के नीचे है तो आकांक्षी 3 कैटेगरी के अंदर रखा जाएगा। तो अब इसमें क्वेश्चन खड़ा होता है हमारे पास कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट ऐसी टॉप की डिस्ट्रिक्ट है जो इसमें टॉप करती है। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है लेकिन इंपॉर्टेंट है, और ये है राजस्थान की सीकर डिस्ट्रिक्ट, और आंसर क्या होगा, डी होगा। इसके दोस्तों पॉइंट्स है 488 पॉइंट्स 2019-20 में। दूसरा रैंक जो है वो झुंझुनू को मिला है, ये भी राजस्थान के अंदर है। तीसरा जयपुर को मिला है, ये भी राजस्थान के अंदर है। मतलब जो तीनों की तीनों डिस्ट्रिक्ट्स पहले नंबर पे आई हैं, ये दक्ष में तो नहीं आ पाई लेकिन ये उत्कर्ष कैटेगरी के अंदर आ गई हैं। उत्कर्ष कैटेगरी दोस्तों दूसरी कैटेगरी है 81 से 90% वाली। इसका मतलब ये क्लियर है कि ऐसी कोई भी डिस्ट्रिक्ट नहीं है जो दक्ष कैटेगरी के अंदर आंकी गई हो, चाहे वो 2019-20 का हो चाहे 18-19 का हो। इसका मतलब ये पता लग रहा है कि और भी बेहतर इंप्रूवमेंट हो सकती है डिस्ट्रिक्ट्स में, एजुकेशन को और भी अच्छे से इंप्रूव किया जा सकता है।
और राजस्थान ने थर्ड ग्रेड के अंदर भी टॉप किया है, मतलब आप कह सकते हो कि दक्ष के अंदर तो है ही नहीं कोई, उत्तम के अंदर राजस्थान टॉप करता है, अति उत्तम के अंदर भी जो है वो कौन टॉप करता है, राजस्थान टॉप करता है, क्योंकि राजस्थान की 24 डिस्ट्रिक्ट्स इसके अंदर हैं, 19 बी के आंकड़ों के हिसाब से देखें। और अगर आप देखोगे 19-20 में पंजाब जो है वो सेकंड नंबर पे आता है, 14 डिस्ट्रिक्ट्स, 14 डिस्ट्रिक्ट्स पंजाब की इसमें आकी गई हैं अति उत्तम कैटेगरी के अंदर, जो कि 71 से लेके 80% स्कोर के अंदर आता है। फिर गुजरात और केरला आता है जिसकी 13-13 डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं वो इसमें शामिल हैं। तो अगर आप सिर्फ 18-19 का देखोगे तो ना तो दक्ष के अंदर कोई आप कह सकते हो डिस्ट्रिक्ट शामिल है, ना ही उत्कर्ष के अंदर कोई डिस्ट्रिक्ट शामिल है। ये 18-19 की अगर बात करोगे तो, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपने चीज़ जो है वो यहाँ पे याद रखनी है। ये हम पहले ही बात कर चुके हैं, वेटेज जो है वो 600 पॉइंट से हैं, 83 इंडिकेटर्स हैं, 6 कैटेगरीज हैं। और 2019-20 का एक इन्होंने अलग से स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज की परफॉर्मेंस भी जारी की है department of school education and literacy की तरफ से। और उसमें ये आंका गया कि अलग अलग लेवल जो हमने बनाए हैं 10 लेवल्स, उसमें पहले लेवल को तो कोई भी स्टेट या यूनियन टेरिटरी मैच ही नहीं करती, और दूसरे लेवल को जिसको ग्रेड आई प्लस प्लस कहा गया उसमें 5 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज इस बार आई हैं, जिसमें अंडमान निकोबार और चंडीगढ़ टॉप पे हैं, मतलब 2 यूटीज, और केरला, पंजाब और तमिलनाडु स्टेट्स की कैटेगरी में जो है वो टॉप पे हैं। तो आप कह सकते हो 5 स्टेट जो हैं वो पहली बार जो है वो इसमें टॉप करती हैं, मतलब 90% और 95% की थ्रेशोल्ड लिमिट में आती हैं, लेकिन 95 से 100 वाले में कोई भी नहीं आता, कोई भी स्टेट जो है वो पहले लेवल पे नहीं पहुंच पाई है, दूसरे लेवल पे है। तो ये पता लग रहा है कि हम एजुकेशन को और भी अच्छे से इंप्रूव कर सकते हैं। तो ये इंडेक्स क्या है, इसके अंदर क्या चीज़ें देखी जाती हैं और इसमें सबसे ऊपर की डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, स्टेट सबसे ऊपर की कौन सी, केरला सबसे ऊपर की स्टेट है, यूनियन टेरिटरी में अंडमान निकोबार आइलैंड जो है वो सबसे ऊपर है। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर, कौन सी सरकार ने या स्टेट गवर्नमेंट ने एक स्कीम चलाई है काशी यात्रा फॉर पिलग्रिम्स, मतलब जो यात्री हैं, जो श्रद्धालु हैं, वो काशी विश्वनाथ मंदिर जाना चाहते हैं। ये कहाँ पे स्थित है? यूपी में, लेकिन ये यूपी ने स्टार्ट नहीं की, ये कर्नाटका गवर्नमेंट ने स्टार्ट की है। तो आंसर क्या होगा इसका? डी होगा। और इसके लिए जो स्टेट गवर्नमेंट है उसने 7 करोड़ रुपए जो हैं वो यहाँ पे अलग से रखे हैं। तो आप देख सकते हो कर्नाटका सरकार ने काशी यात्रा स्कीम जो है वो स्टार्ट की है और इस स्कीम के तहत जो तीस हजार श्रद्धालु होंगे उसको पाँच पाँच हजार रुपये जो है वो कैश में दिए जाएंगे अगर वो काशी विश्वनाथ मंदिर की यात्रा करना चाहता है, जो कि वाराणसी उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो एक फाइनेंशियल असिस्टेंस पाँच हजार रुपये की सरकार की तरफ से दी जाएगी। तो इसका मतलब जो भी वहां पे जाना चाहता है, जो भी स्कीम का बेनिफिट लेना चाहता है, उसके लिए कंडीशन है कि वो कर्नाटका का ही होना चाहिए। तो उसके लिए आपको कुछ डोमिसाइल प्रूफ देना होगा, जैसे कि आप वोटर आईडी दे सकते हो, जैसे कि आप आधार कार्ड दे सकते हो या राशन कार्ड प्रोवाइड कर सकते हो। और ये भी कंडीशन है कि यात्री जो है वो 18 साल या 18 साल के ऊपर होना चाहिए अपने वैलिड एज प्रूफ के साथ। लेकिन ये स्कीम तो अभी स्टार्ट की गई है, लेकिन इसमें कंडीशन डाल दी है कि अगर आप 1 अप्रैल 2022 से लेके 30 जून 2022 के बीच में भी यात्रा कर चुके हो तो भी आपको ये पैसा दिया जाएगा, पाँच हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी। अगर आप दर्शन टिकट या वेटिंग लिस्ट या पूजा रसीट अगर आप दिखा देते हो commissioner of religious endowment department के अंदर, तब भी आपको पाँच हज़ार रुपये जो है वो मिल जाएंगे। तो ये स्टार्ट किया है कर्नाटका सरकार ने और इसके गवर्नर हैं कर्नाटका के थावरचंद गहलोत जी। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। कौन सी स्टॉक एक्सचेंज ऐसी है जिसने पार्टनरशिप की है महाराष्ट्र चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथ, ताकि प्रमोशन की जा सके कि जो छोटे बिजनेसमैन है वो अपनी कंपनी को स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट करें। तो बहुत ही सिंपल है, ये है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज कंपनी। तो आंसर होगा ए होगा, जो कि आप कह सकते हो लीडिंग स्टॉक एक्सचेंज है पूरे वर्ल्ड के अंदर। और Maharashtra chamber of commerce industry और एग्रीकल्चर के साथ टाई अप किया है ताकि महाराष्ट्र के जो बिजनेसमैन हैं उनको अवेयरनेस प्रोवाइड की जा सके कि स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस की लिस्ट करने से आपको क्या-क्या फायदे मिल सकते हैं। तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो है वो टेक्निकल और मैन पावर सपोर्ट जो है वो इन छोटे बिजनेसमैन को प्रोवाइड करेगा ताकि वो Maharashtra chamber of commerce industry और एग्रीकल्चर के साथ रजिस्टर हों और अपनी कंपनी को Bombay stock exchange SME platform के ऊपर रजिस्टर करें। और Bombay stock exchange SME platform जो है वो ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करता है, कैपेसिटी बिल्डिंग का प्रोग्राम भी करेगा जो Maharashtra chamber of commerce industry और एग्रीकल्चर के ऑफिशियल्स होंगे, और एक नोडल पर्सन भी तैनात करेगा जो कि हर तरह की क्वेरी इन बिजनेसमैन की सॉल्व करेगा। और आप कह सकते हो कि इससे क्या होगा कि अगर आप कंपनी लिस्ट कर लेते हो तो आप क्राउड फंडिंग कर सकते हो, आपको जो है वो फंड जो है वो आप मार्केट से इकट्ठा कर सकते हो और अपनी कंपनी को और भी बड़ा कर सकते हो। और इसके लिए जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है वो ऑलरेडी फेडरल बैंक के साथ टाई अप पहले भी कर चुका है ताकि एसएमई लिस्टिंग के ऊपर काम कर सके, और दोनों मिलके जो हैं वो 375 और कंपनीज को जो हैं वो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अंदर लिस्ट करवा देते हैं और लगभग 4000 करोड़ रुपया ये कंपनीज मार्केट से इकट्ठा कर लेती हैं। तो आप कह सकते हो कि एंड टू एंड सोल्यूशन जो है वो मिलेगा बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के द्वारा प्रोवाइड किया जाएगा ताकि कंपनी रजिस्टर करें और साथ में अपने आप को लिस्ट करें कहाँ पे, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में। लेकिन महाराष्ट्र चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है वो एक ऐसा ग्रुप है या एक ऐसा अपेक्स बॉडी है जो कि महाराष्ट्र की इकोनॉमिक डेवलपमेंट के ऊपर काम करता है और लोगों के डेवलपमेंट के ऊपर या उनकी एडवांसमेंट के ऊपर काम करता है। और इसके प्रेसिडेंट कौन है? ललित गांधी जी हैं, ललित गांधी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। कौन सी इंस्टीट्यूशन ने एक रिपोर्ट रिलीज की है जिसका नाम है India's booming gig and platform economy? तो अगेन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसका नाम याद रखना है, India booming and gig and platform economy. ये नीति आयोग की तरफ से जारी की गई है। और दोस्तों इसकी कैप्शन है perspectives and recommendations on the future of work. और लेकिन सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि गिग इकोनॉमी या गिग वर्कर्स क्या होते हैं।
ये दोस्तों एक लेबर मार्केट का ही एक हिस्सा है, लेकिन उसमें वो लेबर नहीं आती जो ट्रेडिशनल लेबर है, ऑफिस के अंदर बैठती है या फुल टाइम जॉब करती है एक ही कंपनी के अंदर, तो वो इसके अंदर इंक्लूड नहीं होते। गिग वर्कर्स बेसिकली वो होते हैं जो थोड़े टाइम पीरियड के लिए टेम्परेरी, फ्रीलांसिंग या इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर बन के जो है वो काम करते हैं, एक कंपनी के लिए नहीं, कई कंपनीज के लिए। जनरली वो आजकल कई कंपनीज के लिए करते हैं, पहले वो एक कंपनी के लिए करते थे, लेकिन अब वो एक कंपनी को छोड़ के कई कंपनीज के साथ इकट्ठे काम करते हैं। लेकिन अगर एक के लिए भी करते हैं तब भी उसको गिग वर्कर कहा जा सकता है। लेकिन अगर वो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे या थोड़े टाइम पीरियड के लिए टेम्परेरी, फ्रीलांसिंग या इंडिपेंडेंट तौर पर काम कर रहा है तो उसको कहते हैं गिग वर्कर। तो ये रिपोर्ट जो है वो तैयार की गई है, इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी इसलिए क्योंकि गिग वर्कफोर्स जो है वो इनविजिबल वर्कफोर्स है, क्योंकि उसका डाटा जो है वो ऑफिशियल डाटा हमारे पास नहीं है, पूरी कंट्री के अंदर कितने गिग वर्कर्स ऐसे हैं। तो रिपोर्ट से जो है वो हमें साइंटिफिक एक अप्रोच मिल जाएगा कि कितना इसमें जो है वो मैन पावर लगा हुआ है और कितने और जो है वो इसमें तरक्की हो सकती है। तो आप कह सकते हो first of its kind study है जो कि एक कॉम्प्रिहेंसिव पर्सपेक्टिव बताएगी और रिकमेंडेशन बताएगी कि किस तरह से गिग वर्कर्स की इकोनॉमी को हम इंप्रूव कर सकते हैं। तो gig is a world for a job that last a specified period of time, मतलब टेम्परेरी तौर पे ये काम करती है। और गिग वर्कर्स को दो पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है, प्लेटफॉर्म या नॉन प्लेटफॉर्म। प्लेटफॉर्म का मतलब है कि लाइक वो किसी ना किसी तरह से लाइक किसी application based, online software based या डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर काम कर रहे हैं। नॉन प्लेटफॉर्म गिग वर्कर का मतलब है लाइक कोई कैजुअल वेज वर्कर है, कोई अपना अकाउंट वर्कर है, या आप कह सकते हो कि कोई पार्ट टाइम या फुल टाइम वर्किंग में लगा हुआ है कंपनी के अंदर, तो उसको हम क्या कह देते हैं, गिग वर्कर। लेकिन नॉन प्लेटफॉर्म गिग वर्कर। तो इस डाटा के अकॉर्डिंग 77 लाख वर्कर्स ऐसे हैं जो गिग इकोनॉमी में शामिल हैं, जिसमें 2.6% जो है वो नॉन एग्रीकल्चर वर्कफोर्स है, या आप ये भी कह सकते हो टोटल 1.5% जो है वो टोटल वर्कफोर्स इंडिया की जो है वो गिग वर्कर्स में स्थगित है। लेकिन अगर आप यही डाटा देखोगे 2029-30 में, तो ये गिग वर्कर्स बढ़ के जो हैं वो 2.35 करोड़ हो जाएंगे, जिसमें आप कह सकते हो कि पूरे इकोनॉमी के अंदर जितनी भी लेबर फोर्स एंगेज्ड है उसका 4.1% जो है वो इन्हीं के ऊपर होगा। और आप कह सकते हो कि 2.6% बढ़ के भी जो है वो 6.7% नॉन एग्रीकल्चर वर्कफोर्स जो है वो इसमें आ जाएगी। लेकिन आपने इसमें डाटा कोई याद नहीं रखना, सिर्फ ये याद रखना कि ये रिपोर्ट किसकी तरफ से दी गई है। और नीति आयोग के बारे में खास तौर से याद रखना है, क्योंकि नीति आयोग जो है वो फर्स्ट ऑफ जैन 2015 में बनाया गया था, सारे बच्चों को पता है। लेकिन इसके जो चेयरमैन है वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं नरेंद्र मोदी जी। लेकिन इसके जो वाइस चेयरमैन है दोस्तों वो चेंज कर दिए गए हैं, अब हैं सुमन बेरी जी। याद रखोगे वाइस चेयरमैन सुमन बेरी हैं। सीईओ आज और कल अमिताभ कांत ही रहेंगे, मतलब 29 और 30 को, लेकिन अमिताभ कांत 30 को रिटायर हो जाएंगे। तो नए सीईओ कौन है, वो हैं परमेश्वरन अय्यर। याद रखोगे परमेश्वरन अय्यर। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर।
कौन सी स्टेट ऐसी है जिसने एक ज्वाइंट वेंचर बनाया है रेलवे मिनिस्ट्री के साथ ताकि रेल कनेक्टिविटी उस स्टेट के अंदर इंप्रूव हो सके? तो अगेन बहुत ही सिंपल है, ये है दोस्तों असम की सरकार, तो आंसर क्या होगा? डी होगा। तो कैबिनेट जो असम की है, जो कि चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा जी ने चेयर की, तो उसमें एक ज्वाइंट वेंचर बनाने की बात हुई और उस ज्वाइंट वेंचर का नाम होगा Assam rail infrastructure development corporation limited, और ये रेलवे मिनिस्ट्री के साथ मिलकर बनाई गई है ताकि रेलवे कनेक्टिविटी को असम के अंदर इंप्रूव किया जा सके। और इस ज्वाइंट वेंचर में 51% हिस्सा असम गवर्नमेंट का होगा और 49% हिस्सा जो है रेलवे मिनिस्ट्री का होगा। और ये ज्वाइंट वेंचर का मेन काम यही होगा कि जितने भी प्रोग्राम्स रेलवे के चल रहे हैं असम के अंदर उसको जल्दी से जल्दी इंप्लीमेंट किया जा सके और जितनी भी फाइनेंशियल रिसोर्सेज की जरूरत है वो भी पूरी की जा सके ताकि रेलवे कनेक्टिविटी को इंप्रूव किया जा सके। और असम कैबिनेट ने एक और स्कीम को लॉन्च किया, आरोहण स्कीम को, जो नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ कक्षा के बच्चों के लिए है और 2022-23 में इसको जो है वो लॉन्च किया गया है और पाँच पॉइंट छियानवे मतलब लगभग छः करोड़ रुपया जो है वो इसमें एलोकेट किया गया है। इसमें होगा क्या कि जो टैलेंटेड स्टूडेंट्स हैं उनको आगे बढ़ाना है जो तेरह से लेकर अठारह साल के बीच में है और उनको और प्रतिभाशाली बनाना है ताकि वो फ्यूचर में अलग अलग तरह का काम कर सकें। और असम के बारे में याद रखना है, चीफ मिनिस्टर जो है वो हिमंत बिस्वा शर्मा जी हैं और यहाँ के गवर्नर हैं प्रोफेसर जगदीश मुखी जी। जगदीश मुखी जी के पास एडिशनल चार्ज है नागालैंड का भी। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। इन स्पेस ने ऐसी कौन सी इंडियन प्राइवेट फर्म को परमिशन दी है कि वो अपने पेलोड को स्पेस के अंदर उतार सकते हैं? तो सबसे पहले इन स्पेस का मतलब होना पता होना चाहिए। इनका मतलब है इंडिया, एस का मतलब है स्पेस, पी का मतलब प्रमोशन, ए का मतलब ऑथराइजेशन, सी का मतलब सेंटर। तो ये है Indian space promotion and authorisation centre. इसने एक फर्म को नहीं दोस्तों, दो फर्म्स को चुना है, एक तो ध्रुवा स्पेस, एक दिगांतरा रिसर्च। तो आंसर क्या होगा? बोथ ए एंड बी, ताकि वो अपने पेलोड को जो है वो स्पेस के अंदर भेज सकती है। तो ये इन स्पेस की तरफ से अप्रूवल जो है वो दिया गया है। तो इसका मतलब आप कह सकते हो कि ये ऐसा पहली बार हुआ है कि जो प्राइवेट स्पेस स्टार्टअप्स हैं उनको ये परमिशन मिली है कि वो अपने पेलोड्स को वहां पे उतार सकते हैं। तो इसका मतलब ये एक सिग्नल है कि जो प्राइवेट स्पेस कंपनीज हैं वो इंडिया के अंदर अब अपने आप को मजबूत बना सकती हैं, अपने आप को आगे बढ़ा सकती हैं। तो ध्रुवा स्पेस जो है वो अपना एक सैटेलाइट डिप्लॉयर टेक्नोलॉजी का डेमोन्स्ट्रेट करेगा, जिसका फ्यूचर में यूज़ किया जा सकता है कि कोई भी सैटेलाइट को अगर डिप्लॉय करना है तो वो उसका काम जो है वो कौन कर सकता है, ध्रुवा स्पेस कर सकता है, इवन इंटरनेशनल कस्टमर्स के लिए भी। तो ध्रुवा स्पेस एक स्टार्टअप कंपनी है जिसको जिसके सीईओ आजकल कौन है, संजय जी, संजय निखेती जी, लेकिन अपने नाम जो है वो याद नहीं रखना। दिगांतरा जो है वो एक वेदर सैटेलाइट लॉन्च करेगा, जो कि एक पेटेंटेड टेक्नोलॉजी है इनके पास कि वेदर मॉनिटरिंग के लिए ये स्पेस में अपना एक सैटेलाइट छोड़ेंगे, जिससे वेदर सिस्टम जो है वो और मजबूत होगा, हम थोड़ा सा और अच्छे से वेदर के बारे में जान सकते हैं। और इसके सीईओ और को फाउंडर हैं अनिरुद्ध एन शर्मा।
अनिरुद्ध एन शर्मा। लेकिन आपने दोनों इन स्पेस कंपनीज का नाम याद रखना है, दोनों प्राइवेट स्टार्टअप्स हैं। तो इन स्पेस जो है वो एक ऑटोनमस, एक सिंगल विंडो नोडल एजेंसी है जो कि डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस इसरो के अंडर आती है। तो इसका मेन काम यही है कि प्रमोशन, ऑथराइजेशन, मॉनिटर या सुपरवाइज करना उन स्पेस एक्टिविटीज़ को, और या फिर साथ में डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस की जो फैसिलिटीज़ हैं जो कि non governmental private entities India के अंदर हैं उनको और मजबूत करना है ताकि हम स्पेस सेक्टर को और बेहतर बना सकें। इसके चेयरमैन कौन है? पवन कुमार गोयनका जी। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं और इन स्पेस का हेडक्वार्टर दोस्तों याद रखेंगे, इन स्पेस का हेडक्वार्टर है अहमदाबाद, गुजरात। ऐसी कौन सी latest non banking financial company है जिनको प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट लाइसेंस दिया गया है आरबीआई की तरफ से, और ये लाइसेंस जो है वो दोस्तों semi closed prepaid instrument licence है। तो ये मिला है मफिन फाइनेंस लिमिटेड को, तो आंसर क्या होगा? बी होगा। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये एनबीएफसी को लाइसेंस दिया है, इन प्रिंसिपल अप्रूवल दी है कि semi closed prepaid payment instrument licence आपको देंगे। और इस semi closed prepaid instrument licence का मतलब है कि जो डिजिटल बैंक्स हैं, जो फाइनेंशियल टेक्नोलॉजिकल कंपनीज हैं या जो मेजर कंज्यूमर फेसिंग एप्लीकेशंस हैं, वो कई फीचर्स को लॉन्च कर सकते हैं, जैसे कि डिजिटल पेमेंट सॉल्यूशंस को लॉन्च कर सकते हैं अपने लेंडिंग बिजनेस के लिए। तो इसका मतलब जो ये भी कंपनी है हमारे पास मफिन फाइनेंस, वो भी अब एक नया पेमेंट सोल्यूशन जो है वो लॉन्च करेगी जिसका नाम होगा मफिन पे, ताकि अपनी लेंडिंग फैसिलिटीज को और आगे बढ़ाया जा सके। मतलब एक डिजिटल पेमेंट सोल्यूशन जिससे पैसा जो है वो लोगों तक पहुंचाया जा सके। तो एनबीएफसी जो है वो अब सेमी क्लोज्ड पीपीआई के अंदर आ चुकी है और इससे वो कस्टमर्स तक पहुंच सकती है और भी लोन को ऑफर जो है वो कर सकती है। मतलब सेमी क्लोज्ड पीपीआई जो है वो अपने कस्टमर्स को जो है वो ऑफर कर सकती है ये कंपनी। और इसी लाइसेंस के साथ कंपनी के पास जो है वो कई कॉम्प्लीमेंट्री प्रोडक्ट्स जो हैं वो कस्टमर्स को देने के लिए हो जाते हैं, जिससे आप कह सकते हो कई कॉर्पोरेट कंज्यूमर्स इवन कई कॉर्पोरेट पार्टनरशिप जो है वो हो सकती हैं। और फिर मफिन फाइनेंस ऐसी फोर्थ एनबीएफसी है जिनको इस तरह का लाइसेंस मिला है। इससे पहले आप कह सकते हो बजाज फिनसर्व भी है जिसको ये लाइसेंस मिल चुका है, मन्नापुरम है और पॉल मर्चेंट्स भी हैं। तो इन तीन कंपनीज को ऑलरेडी ये लाइसेंस मिल चुका है। तो आपने याद रखना है प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट का मतलब बेसिकली क्या होता है कि जो गुड्स एंड सर्विसेज को परचेस करने के लिए फाइनेंशियल सर्विसेज, रेमिटेंस या फंड ट्रांसफर अगर फैमिली को करना चाहते हो तो आप उस इंस्ट्रूमेंट का यूज कर सकते हो जो है प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट, और ये मिला है मफिन फाइनेंस लिमिटेड को। नेक्स्ट आपके पास कौन सी कंपनी ने पार्टनरशिप की है प्रोटीन के साथ ताकि पैन रिलेटेड सर्विसेज प्रोवाइड की जा सके उस कंपनी की मदद से, और ये कंपनी है पे नियर बाय। आंसर होगा बी। स्लाइड से ही क्वेश्चन को याद रखें, लेकिन ये सिर्फ बैंकिंग स्टूडेंट्स के लिए ही क्वेश्चन है तो इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं कहूंगा, लेकिन बैंकिंग स्टूडेंट याद रखेंगे। तो इससे क्या होगा कि जो सर्विस डिलीवरी है खास करके रिलेटेड टू पैन वो लोगों तक पहुंचाई जाएंगी फॉर्मल फाइनेंशियल सेक्टर के थ्रू। लेकिन आप कह सकते हो कि ये पूरे प्रोसेस के अंदर पे नियर बाय का रोल बहुत ज़्यादा है, क्योंकि पे नियर बाय का जो distribution as a service network है उसी का यूज़ करके जो है ये कंपनी प्रोटीन जो है वो पैन रिलेटेड सर्विसेज जो है वो लोगों तक पहुंचाएंगी।
इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। बिजनेस टाइकॉन पालोनजी मिस्त्री जो कि हेड हैं शापूरजी पालोनजी ग्रुप के, उनका देहांत हो गया दोस्तों। आ, ये 93 इयर्स ओल्ड थे, इनका देहांत हो गया, लेकिन इनका जन्म जो है वो मुंबई महाराष्ट्र में हुआ, लेकिन फिर भी इनको इंडियन बॉर्न आयरिश बिजनेसमैन कहा जाता है क्योंकि ये आयरलैंड में इन्होंने अपनी बिजनेस फर्म्स को स्थापित किया था, लेकिन इनका जन्म बॉम्बे महाराष्ट्र में हुआ है और ये पारसी कम्युनिटी के मेंबर हैं। तो ब्लूमबर्ग्स बिलियनियर इंडेक्स की अगर बात माने तो उन्होंने कहा है कि 29 बिलियन डॉलर जो है वो इनके पास ऑलरेडी आप कह सकते हो इनकी वैल्यू है, क्योंकि इनके पास लार्जेस्ट माइनॉरिटी स्टेक होल्डर हैं ये टाटा सन्स के, 18.4% स्टेक जो है वो इन्हीं के पास है। तो इनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था भारत सरकार की तरफ से 2016 में। इनका ट्रेड और इंडस्ट्री में बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन है और इनकी एक शॉर्ट बायोग्राफी लिखी गई थी जिसका नाम था the moguls of real estate. ये मनोज नंबूरू ने इस बुक को लिखा था। और साइरस मिस्त्री इनके बेटे हैं जो कि चेयरमैन रह चुके हैं टाटा सन्स के 2011 से लेकर 16 के बीच में। बाद में टाटाज और साइरस मिस्त्री के बीच में अभी केस जो है वो बेसिकली चल रहा है। और अ, 1917 में पालोनजी ने बहुत ज़्यादा बिजनेस जो है वो एक्सपैंड किया, खास करके मिडल ईस्ट में, जैसे कि अबू धाबी, कतर, दुबई। और 1971 में इनको, इनकी कंपनी को एक कॉन्ट्रैक्ट मिला कि जो ओमान के सुल्तान हैं उनका पैलेस जो है वो इन्होंने बनाना है और कई मिनिस्ट्रियल बिल्डिंग्स जो है वो मिडिल ईस्ट में इन्होंने बनाई हैं। इवन इंडिया के अंदर मुंबई वर्ल्ड ट्रेड सेंटर इन्होंने बनाया है, साठ स्टोरी रेजिडेंशियल टावर्स इन्होंने बनाए हैं 2010 में। 80 एकड़ के अंदर एक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पार्क बनाया है जो कि कहाँ पे स्थित है, पुणे के अंदर। तो बहुत बड़ा निर्माण जो है वो इन्होंने किया है रियल स्टेट के अंदर, तो ये भी आप याद रख सकते हो। तो नाम जरूर याद रखना है, पालोनजी मिस्त्री। इसी के साथ आते हैं अगला सेक्शन जो कि है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन। लेकिन वीडियो को लाइक करें, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर सकते हैं ताकि हर तरह की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्वेश्चन है नेशनल इंश्योरेंस अवेयरनेस डे जो है वो कौन से दिन मनाया जाता है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, स्टैटिक क्वेश्चन है। तो आंसर होगा इसका कि कौन से दिन मनाया जाता है, 28 जून को। तो आंसर होगा ए होगा। मकसद सिर्फ एक ही है कि इंश्योरेंस के बारे में लोगों को बताया जा सके, इंश्योरेंस किस तरह से आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है उसके बारे में बताया जा सके, और किस तरह से आपको इंश्योरेंस प्लान्स के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए और क्या बेनिफिट्स आपको मिल सकते हैं उसके बारे में बताया गया है। तो इंश्योरेंस पेमेंट्स टाइम पे देनी है और अप टू डेट आपने जो है अपने रिन्यू करने हैं इंश्योरेंस प्लान्स के, तो उसके बारे में भी ये दिन जो है वो जानकारी लोगों तक प्रोवाइड करता है। तो याद रखना है इंश्योरेंस अवेयरनेस डे 28 जून को मनाया जाता है नेशनल लेवल पे। थीम क्या है वर्ल्ड एलर्जी वीक 2022 का? तो वर्ल्ड एलर्जी वीक जो है वो इस साल 5 से लेकर 11 जून के बीच में मनाया गया। हर साल ये इस, इस डेट को नहीं मनाया जाता क्योंकि 2021 में देखोगे तो ये 13 से लेकर 19 जून के बीच में मनाया गया, लेकिन इस पर 5 से लेकर 11 जून के बीच में मनाया गया। और थीम क्या है? Breathe better the asthma and allergy connection. तो आंसर क्या है इसका? डी होगा। और इस बार का थीम स्पेशली ये बताता है कि अच्छा ब्रीथ करने के लिए, सांस को अच्छा लेने के लिए आपको कनेक्शन पता होना चाहिए अस्थमा और एलर्जी के अंदर क्या है। ये थीम जो है वो बेसिकली इसलिए रखा गया है। और ये ऑर्गेनाइजेशन है एक वर्ल्ड एलर्जी ऑर्गेनाइजेशन, ये इस दिन की शुरुआत करती है और इसका मेन मकसद यही है कि ट्रेनिंग प्रोवाइड की जा सके, रिसोर्सेज पैदा किए जा सकें कि हम जो हैं वो एलर्जिक डिजीजेस को ख़त्म कर सकें, अस्थमा की बीमारी को रोक सकें। तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है। अब आते हैं वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में, जिसमें पहला पॉइंट है हमारे पास कर्नाटका ने काशी यात्रा स्कीम को लॉन्च किया है, ऑलरेडी कर चुके हैं। नेक्स्ट है हमारे पास चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर ने कहा है कि इंडिया पांच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बन जाएगा छब्बीस सत्ताईस तक और टेन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बन जाएगा तैंतीस चौंतीस तक। और हमारे चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हैं वी अनंथा नागेश्वरम जी, उन्होंने ये प्रेडिक्ट किया है। और करंट इकोनॉमी 3.3 ट्रिलियन डॉलर पे चल रही है और अगर 10% की नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ भी हम लगाएं तो आप देखोगे कि 2033-34 तक जो है ये पहुंच जाएगी 10 ट्रिलियन डॉलर तक। बेंगलुरु की एक फर्म है जिसने गगनयान क्रू मॉड्यूल फेयरिंग जो है वो इसरो को दिया है। तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन को ये क्रू मॉड्यूल फेयरिंग जिसको सीएमएफ कहा जाता है वो प्रोवाइड किया है अल्फा डिजाइन टेक्नोलॉजी लिमिटेड की तरफ से। और याद रखना है जो जो सीएमएफ है ये एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो एस्ट्रोनॉट्स जाएंगे गगनयान मिशन के अंदर उनको बचा के रखेगा। अगर कोई प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है या कोई हीटिंग बहुत ज़्यादा हो जाती है एटमॉस्फेयर के अंदर तो उससे बचा के रखने में काम करता है। नेक्स्ट है वर्ल्ड बैंक ने 250 मिलियन डॉलर जो हम इंडिया के रोड सेफ्टी प्रोग्राम को दिए हैं, ऑलरेडी कर चुके हैं। नेशनल इंश्योरेंस अवेयरनेस डे 28 जून को मनाया गया, ये भी हम कर चुके हैं। पंजाब के फाइनेंस मिनिस्टर हरपाल सिंह चीमा जी ने बजट पेश किया एक लाख पचपन हजार करोड़ रुपए का, जो कि आम आदमी पार्टी का पहला बजट है पंजाब सरकार का। और इसमें ये बताया गया है कि पिछले बजट की तुलना में ये 14.2% जो है वो हमने इंक्रीज कर दिया है और साथ ही साथ जो जो ग्रोथ हुई है बेसिकली वो 14.2% हुई है और जो फिस्कल डेफिसिट है वो 3.78 है अगर आप ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट का देखोगे तो। आप यहाँ पे देख सकते हो पंजाब सरकार के हमारे पास जो चीफ मिनिस्टर हैं वो भगवंत मान है, ये हैं भगवंत मान जी, ये हैं हरपाल सिंह चीमा जी। इसी के साथ आते हैं अगला सेक्शन जो कि है हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे। 28 जून 2022 का क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन था कि किसको Securities and Exchange Board of India का चेयरमैन बनाया गया है। तो बहुत ही सिंपल था और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये पहली महिला हैं जो सेबी की चेयरमैन बनी है, मदाबी पुरी जी। और आपने ये भी याद रखना है कि सेबी का गठन 1988 में किया गया था, लेकिन सेबी की स्थापना 1992 के एक्ट के साथ की गई थी। इसी के साथ आते हैं अगला question, question of the day. Question of the day क्या कहता है, किसको चेयरमैन बनाया गया है Insurance Regulatory and Development Authority of India का। फिर से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लेकिन आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, मैं आपका आंसर का वेट करूंगा। लेकिन वीडियो को लाइक करना है, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। लेकिन आप हमारे हर तरह के प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन और स्पेशली टेलीग्राम चैनल, ताकि एक तो क्विज अटेम्प्ट कर सको और एक हर तरह की इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लोगे, हमेशा खुश रहोगे, हमेशा अपनी हेल्थ का ध्यान रखोगे। Thank you guys, take care and bye.